Hello friends, welcome to LetsCrackCivilService. दोस्तों, आज तारीख है 23 August और हम उपस्थित हैं आज के सबसे महत्वपूर्ण Current affairs के प्रश्नों के साथ। आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप सिविल की सर्विस की हो तैयारी कर रहे हो, चाहे किसी भी वन डे एग्ज़ाम्स के लिए, ये प्रश्न सभी एग्ज़ाम्स के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण हैं। एग्ज़ाम्स में Current affairs के प्रश्नों का अत्यंत ही महत्वपूर्ण रोल हो गया है। जो भी इन प्रश्नों को तैयार कर लेता है, जो भी इन प्रश्नों को अधिकतम हल कर लेता है, वह निश्चित ही सफलता को प्राप्त कर लेता है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं इस प्रैक्टिस टेस्ट को, इस Current affairs के सेट को और इसके सॉल्व करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य द्वारा इंदिरा रसोई योजना प्रारंभ किया गया? हमें बताना है किस राज्य द्वारा इंदिरा रसोई योजना प्रारंभ किया गया। हमारे ऑप्शंस हैं झारखंड, राजस्थान, महाराष्ट्र या फिर छत्तीसगढ़। तो यह इंदिरा रसोई योजना राजस्थान द्वारा प्रारंभ की गई है, इसलिए हमारा सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। अगर हम इसकी व्याख्या की बात करते हैं दोस्तों, तो इसकी व्याख्या हम लोग देखते हैं। राजस्थान सरकार ने इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की। मुख्यमंत्री अशोक गहला गहलोत, राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए इस योजना की शुरुआत की। योजना में शहरी गरीब परिवारों को पौष्टिक भोजन रियायती दर पर मिलेगा। इस योजना के तहत कोई भी जरूरतमंद महज आठ रुपये में आठ रुपये में पौष्टिक स्वादिष्ट भोजन का आनंद ले सकेगा। राजस्थान की राजधानी की बात करें दोस्तों, तो इसकी राजधानी है जयपुर। जयपुर इसकी राजधानी है। इसके मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। और अगर हम राज्यपाल की बात करें तो राजस्थान के राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल हैं। अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, किस राज्य ने सरकार ने पढ़ाई तुहार पारा नामक एक नई छात्र केंद्रित योजना शुरू करने की घोषणा की है? पढ़ाई तुहार पारा नामक यह योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? हमारे ऑप्शन हैं छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, यानी कि छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा पढ़ाई तुहार पारा नामक यह योजना प्रारंभ की गई है। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो इसकी राजधानी होगी दोस्तों रायपुर। रायपुर इसकी राजधानी है और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल। भूपेश बघेल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। अगर हम राज्यपाल की बात करें तो छत्तीसगढ़ के राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके। अनुसुईया उइके यहाँ की राज्यपाल हैं।
आइए हम इस, इस प्रश्न की व्याख्या देखते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य में कोरोना वायरस संक्रमण के दौरान प्रत्येक बच्चे तक शिक्षा पहुंचाने के लिए पढ़ाई तुहार पारा योजना ये बच्चों को शिक्षा पहुंचाने के लिए प्रारंभ की गई है। यह योजना स्कूली छात्रों को कोरोना वायरस प्रकोप के कारण कक्षाओं के बंद होने के मद्देनजर अपने छात्रों और गांव में समुदाय की मदद से अध्ययन करने में सक्षम बनाएगी। यह छात्रों को समुदाय और गांव के माध्यम से अध्ययन करने में सक्षम बनाएगी। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल में किस राज्य सरकार ने भरूच में भातभूत परियोजना के लिए अनुबंध प्राप्त किया है? किस राज्य सरकार ने भरूच में भातभूत परियोजना के लिए अनुबंध प्राप्त किया है? हमारे ऑप्शंस हैं पंजाब, सिक्किम, मध्य प्रदेश या फिर गुजरात। तो भरूच आप लोग पता होगा भरूच गुजरात में स्थित है, इसलिए ये इस परियोजना के लिए आनंद अनुबंध प्राप्त किया है गुजराती, यानी कि ऑप्शन डी हमारा सही होगा। अब इसकी व्याख्या देखते हैं। गुजरात सरकार ने भरूच में भातभूत परियोजना के लिए अनुबंध प्राप्त किया है। उल्लेखनीय है कि भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण in, inland waterways authority of India ने इस परियोजना की को मंजूरी दे दी है। इस परियोजना को स्थानीय मछुआरों के विरोध का सामना करना पड़ा। यह नर्मदा नदी भातभूत परियोजना नर्मदा नदी के पार भातभूत गांव से पाँच किलोमीटर और नदी के मुहाने से 25 किलोमीटर दूर स्थित है। यह नर्मदा नदी जहां नर्मदा नदी खंभात की खाड़ी में गिरती है, यह नर्मदा नदी के, के पास स्थित है और इसका अनुबंध प्राप्त किया है गुजरात सरकार ने। अगर हम गुजरात की बात करें दोस्तों तो इसकी राजधानी होगी गांधीनगर। गांधीनगर यहाँ की कैपिटल है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी। और अगर हम यहाँ के राज्यपाल की बात करें तो गुजरात के राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। आचार्य देवव्रत गुजरात के राज्यपाल हैं। आइए हम अब अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। सरकार ने इथेनॉल सम्मिश्रण कार्यक्रम इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम के तहत वर्ष 2022 तक पेट्रोल में कितने प्रतिशत बायो इथेनॉल सम्मिश्रण का लक्ष्य रखा है? 2022 तक कितने परसेंट बायो इथेनॉल के सम्मिश्रण का लक्ष्य रखा गया? तो हमारे ऑप्शंस हैं ए दस प्रतिशत, बी बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या फिर चालीस प्रतिशत। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी कि दस प्रतिशत का लक्ष्य रखा गया है। इसकी व्याख्या देखते हैं हम लोग। इथेनॉल सम्मिश्रण कार्यक्रम कौन सा प्रोग्राम है? इथेनॉल सम्मिश्रण कार्यक्रम को राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति 2018 के अनुरूप लॉन्च किया गया था। इथेनॉल एक जल रहित एथिल एल्कोहल है जिसका रासायनिक सूत्र होता है C two H five O H.
भारत आयातित कच्चे तेल पर अपनी निर्भरता को कम करना चाहता है। यह अनुमान है कि पाँच प्रतिशत इथेनॉल सम्मिश्रण के परिणाम स्वरूप एक दशमलव आठ बिलियन बैरल कच्चे तेल का आयात कम हो जाएगा। सिर्फ पाँच प्रतिशत मिलाने से 1.8 मिलियन बैरल कच्चे तेल का आयात कम हो जाएगा। हमारा क्वेश्चन फाइव है, अरुण थ्री जल विद्युत परियोजना के निर्माण में भारत निम्नलिखित में से किस देश की सहायता कर रहा है? है बताना है कि कि अरुण थ्री जल विद्युत परियोजना में भारत किसकी मदद कर रहा है। हमारे ऑप्शंस हैं भूटान, नेपाल, बांग्लादेश या फिर म्यांमार। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, यानी कि नेपाल। नेपाल की मदद मदद कर रहा है भारत अरुण थ्री परियोजना में। यह अरुण थ्री परियोजना नेपाल की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है। इस आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। अरुण भारत अरुण थ्री जल विद्युत परियोजना के निर्माण में नेपाल की सहायता कर रहा है। बता दें कि अरुण थ्री नेपाल की सबसे बड़ी पन बिजली परियोजना है। इसे भारत की सहायता से बनाया जा रहा है। परियोजना की शुरुआत नेपाल सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में की थी। यह 900 मेगावाट की उत्पादन क्षमता के साथ एक निर्मात निर्यातोन्मुखी परियोजना है, यानी कि इससे उत्पादित बिजली को विदेशों में निर्यात किया जा सकता है। आइए अगला, अगला प्रश्न देखते हैं। Question number six, DBS bank India limited ने किसको राष्ट्रीय वितरण के एमडी और प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है? हमें बताना है कि डीबीएस बैंक लिमिटेड ने किसे नियुक्त किया है एमडी और राष्ट्रीय वितरण के प्रमुख के रूप में। हमारे ऑप्शन है मोहन झा, राहुल सचदेव, अमित त्यागी या फिर प्रशांत जोशी। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, यानी कि प्रशांत जोशी को इस पद पर नियुक्त किया गया है। अब इसकी व्याख्या देखते हैं। डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड ने प्रशांत जोशी को प्रबंध निदेशक प्रबंध निदेशक और राष्ट्रीय वितरण प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है। वह डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड के प्रबंध निदेशक और सीईओ सुरजीत सोम को रिपोर्ट करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, किस राज्य सरकार ने 2 अक्टूबर को अरुणोदय योजना लागू करने की घोषणा की है? हमें बताना है कि 2 अक्टूबर को अरुणोदय योजना किस राज्य में लागू होगी या किसने इसे घोषित किया है कि वह 2 अक्टूबर को यह योजना लागू कर देगा। हमारे ऑप्शंस हैं असम, पश्चिम बंगाल, बिहार या फिर तमिलनाडु। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी कि असम। असम ने यह घोषित किया है कि वह 2 अक्टूबर को अरुणोदय योजना लागू कर देगा। असम की राजधानी की बात करें दोस्तों तो असम की राजधानी है दिसपुर। दिसपुर असम की कैपिटल है, कैपिटल है। अगर यहाँ के मुख्यमंत्री की बात किया जाए तो असम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं।
सोनोवाल। यहाँ के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। असम के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। इसकी व्याख्या है कि लगभग सत्रह लाख परिवारों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने के उद्देश्य से, कितने लाख परिवारों को? सत्रह लाख परिवारों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने के उद्देश्य से असम सरकार राज्य में दो अक्टूबर से अरुणोदय योजना लागू करने के लिए पूरी तरह तैयार है। सत्रह लाख परिवारों को वित्तीय सहायता इस योजना के तहत से दी जाएगी। इस योजना के तहत आवश्यक वस्तुएं खरीदने के लिए पात्र परिवारों को आठ सौ तीस रुपये प्रति महीना दिया जाएगा। असम सरकार द्वारा प्रारंभ की गई अरुणोदय परियोजना के तहत प्रत्येक पात्र परिवार को आठ सौ तीस रुपये दिए जाएंगे आवश्यक वस्तुएं खरीदने के लिए। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किसने हरित पथ नामक मोबाइल ऐप विकसित किया है? हमें बताना है कि हरित पथ नामक मोबाइल ऐप किसके द्वारा विकसित किया गया है। हमारे ऑप्शन है नीति आयोग, एन एच ए आई यानी National Highway Authority of India, ISRO या फिर डी आर डी ओ। तो हमारा सही उत्तर होगा हरित पथ नामक ऐप को विकसित किया गया है National Highway Authority of India यानी एन ए एच ए आई के द्वारा। इसकी व्याख्या देखते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने हरित प्रौद्योगिकियों के उपयोग से सड़क निर्माण की लागत को कम करने के लिए, नितिन गडकरी ने हरित प्रौद्योगिकियों के उपयोग से सड़क निर्माण की लागत को कम करने पर जोर दिया है। उन्होंने वृक्षारोपण की निगरानी के लिए हरित पथ, वृक्षारोपण की निगरानी इसके द्वारा की जाएगी। हरित पथ मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया। इस ऐप को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण द्वारा वृक्षारोपण परियोजनाओं की निगरानी करने के लिए तैयार किया गया है। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, किस लेखक ने अपनी आगामी पुस्तक वन अरेंज्ड मर्डर की घोषणा की है? किस लेखक ने अपनी आगामी पुस्तक की घोषणा की है कि वह इस पुस्तक को जल्द ही लॉन्च करेंगे? अरुंधति राय, चेतन भगत, अजय चौहान या फिर चंद्रिका सिंह। तो वन अरेंज्ड मर्डर जिनकी आगामी पुस्तक है वह है चेतन भगत, यानी कि ऑप्शन बी सही होगा। हमारा सही उत्तर ऑप्शन बी चेतन भगत। मशहूर लेखक चेतन भगत ने हाल ही में अपनी नई बुक का खुलासा किया है। लेखक की इस किताब का नाम वन अरेंज्ड मर्डर है। लेखक का नाम है चेतन भगत। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज का निर्माण कर, कर रहा है? हमें बताना है कि भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज का निर्माण कर रहा है। हमारे ऑप्शंस हैं उत्तराखंड, मणिपुर, तमिलनाडु या फिर कर्नाटक। तो इस पुल का निर्माण तमिल मणिपुर में किया जा रहा है दोस्तों, इसलिए सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी कि मणिपुर।
अब इस प्रश्न की व्याख्या देखते हैं कि भारतीय रेलवे की तरफ से दुनिया के सबसे ऊंचे रेल पुल पर काम चल रहा है। दुनिया के सबसे ऊंचे रेल पुल पर काम चल रहा है। यह पुल पूर्वोत्तर रेलवे की ओर से मणिपुर में तैयार किया जा रहा है। यह 111 किलोमीटर लंबे जिर, जिरीबाम इम्फाल रेलवे प्रोजेक्ट का हिस्सा है। यह पुल 141 मीटर ऊंचाई पर बन रहा है। इस पुल की ऊंचाई है 141 मीटर। एक तरह से यह पुल कुतुब मीनार से भी दो गुना ऊंचा होगा। यह यूरोप के मॉन्टेनेग्रो में बने एक मीटर पुल का रिकॉर्ड तोड़ देगा। यूरोप का सब इस समय सबसे ऊंचा रेलवे पुल है यूरोप के मॉन्टेनेग्रो में, जिसकी ऊंचाई एक मीटर और इस पुल की ऊंचाई हो गई 141 मीटर। 703 मीटर लंबे इस पुल का निर्माण इम्फाल से पैंसठ किलोमीटर दूर नोनी जिले के मरांगचिंग गांव में किया जा रहा है। इस पुल को इस निर्माण नोनी जिले के मरांगचिंग गांव में किया जा रहा है। इस पुल पर रेलवे की ओर से कुल 280 करोड़ रुपए की लागत आने का अनुमान है। अब अगर हम मणिपुर की बात करें दोस्तों, तो मणिपुर की राजधानी होगी इम्फाल। इम्फाल मणिपुर की कैपिटल है, कैपिटल है। अगर हम यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें तो मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह। एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ की जो राज्यपाल हैं वह है नजमा हेपतुल्ला। नजमा हेपतुल्ला मणिपुर की राज्यपाल हैं। तो दोस्तों आज के Current Affairs के इस सेट का यह अंतिम प्रश्न था। आपको जैसा भी लगे इस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और दोस्तों हमारे YouTube channel LetsCrackCivilService को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करिए। जो भी फ्रेंड्स हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि जब भी हम पर डे इस तरह के वीडियो डालें तो उनके पास सबसे पहले हमारा नोटिफिकेशन पहुंचे और ये महत्वपूर्ण Current Affairs से संबंधित जानकारी उन्हें सबसे पहले प्राप्त हो।